Hello Friends, मैं अनुराधा, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Annu miss में। तो दोस्तों कैसे हो आप लोग? उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक होंगे। तो शुरू करते हैं आज का सेशन। और जैसा कि हम लोगों ने पिछली video में parimeyakaran करना सीखा था कि parimeyakaran किस प्रकार के सवाल में हम लोग करेंगे, उसके पहचान के बारे में देखा था, कैसे करते हैं ये भी देखा था, यानी कि sanyugmi par aadharit prashn जो है हम लोगों ने कुछ हल किए थे। आज के इस video में उसी को हम लोग आगे बढ़ाएंगे और कुछ अलग पैटर्न के क्वेश्चन देखेंगे। चलिए देखिए, आज हम लोग जो है पैटर्न सी टाइप का जो है हम लोग क्वेश्चन देखेंगे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर एक क्वेश्चन दिया हुआ है, एक बटे कड़ी में दो धन एक धन एक बटे कड़ी में तीन धन दो धन एक बटे कड़ी में चार धन कड़ी में तीन धन डॉट डॉट, और ये कहाँ तक है, एक बटे कड़ी में हंड्रेड प्लस कड़ी में नाइन्टी नाइन का मान बताना है, यानी कि इसको हमें जो है हल करना है। पिछली video में हम लोगों ने देखा था कि ये जो मान है ये एक फिक्स तक दी गई होती है, यानी कि जैसे मान लीजिए केवल इतना ही दिया है तो इतने का मान कितना होगा। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं कि एक लंबी श्रृंखला बन रही है और लास्ट में जो है एक बड़ा सा नंबर हमारे पास दिया हुआ है, यानी कि लास्ट में यहाँ तक जो है हमें मान बताना है। तो हम कितनी बार जो है parimeyakaran करेंगे, अगर एक एक करते जाएंगे तो यहाँ तक हम जो है करते चले जाएंगे तो टाइम बहुत ज़्यादा लगेगा और ये इम्पॉसिबल भी है। इम्पॉसिबल तो नहीं है, लगभग कई घंटे तो लग जाएंगे लेकिन लगेगा। फिलहाल यहाँ पर जो है इस प्रकार के सवाल को कैसे हल करना है देखिए। जब भी हम इस पैटर्न के क्वेश्चन को देखेंगे तो हमें डरना बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि इस प्रकार के सवाल कुछ ना कुछ pattern par aadharit होते हैं और जब हम लोग इसे हल करेंगे तो बहुत सारे ऐसे मान हो जाएंगे जो कि एक पैटर्न पर फिक्स होंगे और वो सारे मान जो है कट जाएंगे। तो सबसे पहला स्टेप हम लोग ये करेंगे कि सब में जो है parimeyakaran करेंगे। parimeyakaran कैसे करेंगे आप लोगों ने पिछली video में सीखा है। चलिए देखिए, अगर हम इसका har ka parimeyakaran करते हैं तो कड़ी में दो धन एक का जब हम लोग parimeyakaran करेंगे तो कड़ी में दो माइनस एक का अंश और हर में दोनों में गुणा करेंगे। तो यहाँ पर अंश में अगर एक में जो है कड़ी में दो माइनस एक का गुणा करेंगे तो इतना ही आएगा और बटे में आ जाएगा हमारा कड़ी में दो धन एक गुणे कड़ी में दो धन एक। देखिए यहाँ पर अगर हम कर दें जैसे कड़ी में दो धन एक और फिर क्या हो जाएगा कड़ी में दो माइनस एक, तो यहाँ पर ये स्क्वायर और बी स्क्वायर का ये फार्मूला हो जाएगा, यानी कि ये हो जाएगा कड़ी में दो का स्क्वायर और माइनस एक का स्क्वायर और ये हो जाएगा दो और ये हो जाएगा एक, यानी कि फाइनल जो है हमारा आंसर आएगा एक। तो नीचे का जो मान आएगा वो एक आएगा। तो यहाँ पर हम एक ना लिख करके यहाँ पर कुछ नहीं लिखते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स एक लिखें चाहे ना लिखें ये टोटल मान जो है हमारा एक आएगा। क्लियर। अब आगे हम लोग देखते हैं, इसमें भी वही काम करेंगे, parimeyakaran करेंगे। तो ये हो जाएगा कड़ी में तीन माइनस कड़ी में दो। यहाँ पर डायरेक्ट जो है हम कर रहे हैं क्योंकि पिछले video में हम लोगों ने बहुत अच्छे से समझ लिया है। इसका भी जब हम लोग हर में हल करेंगे इसको तो ये जो है तीन माइनस दो आएगा और मान जो है एक आएगा। चलिए आगे देखते हैं, इसका जब हम लोग करेंगे तो कड़ी में फोर माइनस कड़ी में थ्री और नीचे का मान आएगा एक।
अगला वाला जो स्टेप होगा हमारा, अगला वाला क्या मान आएगा, देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं कि कड़ी में दो, कड़ी में तीन, कड़ी में चार, तो आगे वाला जो मान आएगा वो हमारा आएगा एक बटे कड़ी में पाँच, और यहाँ पर देखिए एक दो तीन, तो अगला जो मान आएगा वो आएगा कड़ी में चार, यानी कि अगला इसके आगे वाला जो मान आएगा एक बटे कड़ी में पाँच धन एक बटे कड़ी में चार, ये आएगा। तो मान लीजिए अगर इसका भी अगर हम parimeyakaran करते हैं तो ये हो जाएगा कड़ी में पाँच माइनस कड़ी में चार और नीचे का मान इसमें भी एक आएगा। तो ऐसे ही कहाँ तक जाएगा, एक बटे कड़ी में सौ धन एक बटे कड़ी में निन्यानवे, तो इसका हम लोग करेंगे तो ये हो जाएगा एक बटे कड़ी में सौ माइनस सॉरी कड़ी में सौ माइनस कड़ी में निन्यानवे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर जो है कुछ मान हमारा कटेगा, देखिए कड़ी में तीन प्लस कड़ी में तीन और माइनस कड़ी में तीन, यहाँ पर भी देखिए ये जो है प्लस कड़ी में दो और माइनस कड़ी में दो, ये जो है इससे कैंसिल हो जाएगा। आगे देखिए कड़ी में तीन, यहाँ पर ये माइनस है, इससे ये कैंसिल हो जाएगा। ये देखिए कड़ी में चार और ये यहाँ पर ये इससे कैंसिल हो जाएगा। ऐसे ही जब हम लोग आगे बढ़ेंगे तो ये कड़ी में पाँच जो है इसके आगे वाला जो मान आएगा उससे ये कैंसिल हो जाएगा, यानी कि हर मान जो है वो कैंसिल होता जाएगा। तो यहाँ पर आप क्या देख रहे हैं, लास्ट में जो हमारा मान बचेगा, अगर इसके पहले की अगर हम बात करें तो इसके पहले जो है 99 आएगा और ये 99 जो है वो कट जाएगा, तो ये यहाँ से कट जाएगा, आगे जो है प्लस 99 वाले से, क्लियर। तो लास्ट में हमारा बचेगा कड़ी में 100 और शुरू में हमारा क्या बचेगा, माइनस एक। तो अब यहाँ पर इसको हम लोग हल कर लेंगे, माइनस एक और वो हो जाएगा हमारा कितना, यहाँ पर हमारा होगा प्लस, क्योंकि प्लस का ही सीरीज चल रहा है, तो प्लस कड़ी में हंड्रेड का मान हो, हो जाएगा दस और ये हो जाएगा प्लस वन और प्लस दस बराबर नाइन, तो टोटल हमारा जो आंसर आएगा नाइन आ जाएगा, क्लियर। चलिए अब हम लोग कुछ अलग इसी में चेंज करते हैं। जैसे मान लीजिए कि अगर यहाँ पर हमने प्लस की सीरीज देगी, माइनस की भी सीरीज दे सकता है या फिर प्लस माइनस दोनों करके दे सकता है। हो सकता है कि जो नीचे का मान है ये जो है एक ना आए, कुछ और आए, ऊपर एक ना रख करके कुछ और भी मान दे सकता है, ऐसे भी क्वेश्चन आते हैं। तो चलिए इस पर भी आधारित एक प्रश्न जो है हम लोग देख लेते हैं। देखिए अगला सवाल है, दो बटे कड़ी में सात माइनस कड़ी में पाँच माइनस दो बटे कड़ी में पाँच माइनस कड़ी में तीन माइनस चार बटे कड़ी में सात धन कड़ी में तीन का मान हमें बताना है कि क्या होगा। इसमें भी वही करना है, parimeyakaran जो है हम लोग करेंगे। अब यहाँ पर जो है नीचे आप देख रहे हैं कि जब आप इसे हल करेंगे तो एक आंसर नहीं आएगा और ऊपर भी जो है एक नहीं दिया हुआ है और यहाँ पर माइनस प्लस जो है यहाँ पर माइनस प्लस की सीरीज बन रही है। चलिए अब इसे जो है हम लोग हल करेंगे तो इसमें भी parimeyakaran करेंगे, तो इसका हम लोग parimeyakaran करेंगे तो ये हो जाएगा दो गुणे कड़ी में सात और ये हो जाएगा प्लस कड़ी में पाँच बटे ये हो जाएगा कड़ी में सात माइनस कड़ी में पाँच और इसमें किसका गुणा हो जाएगा, कड़ी में सात प्लस कड़ी में पाँच का, इसके parimeyakaran से माइनस इसमें आते हैं तो ये हो जाएगा दो गुणे, इसका हो जाएगा कड़ी में पाँच माइनस है तो प्लस हो जाएगा, प्लस कड़ी में तीन बटे कड़ी में पाँच माइनस कड़ी में तीन और इसमें गुणा हो जाएगा किसका, कड़ी में पाँच प्लस कड़ी में तीन का। ऐसे ही यहाँ पर आते हैं तो ये हो जाएगा माइनस फोर और इसका जब हम लोग करेंगे तो ये हो जाएगा कड़ी में सेवन माइनस कड़ी में थ्री बटे ये हो जाएगा कड़ी में सात प्लस कड़ी में तीन, इसमें गुणा हो जाएगा कड़ी में सात माइनस कड़ी में तीन का। ठीक है, तो ये रहा parimeyakaran कैसे करेंगे। अब इसको जो है हम लोग हल कर लेंगे। देखिए ऊपर जो है हो जाएगा दो कड़ी में सात धन कड़ी में पाँच, नीचे जब हम लोग हल करेंगे तो ये जो है A square minus B square का फार्मूला बनेगा, यानी कि कड़ी में सात का स्क्वायर माइनस कड़ी में पाँच का स्क्वायर, क्योंकि एक में माइनस है और दूसरे ब्रैकेट में प्लस है, तो कड़ी में सात का स्क्वायर हो जाएगा सात और कड़ी में पाँच का स्क्वायर हो जाएगा पाँच, यानी कि सात माइनस पाँच और सात माइनस पाँच कितना आएगा तो यहाँ पर आ जाएगा दो। ठीक है, माइनस करेंगे, अब यहाँ पर भी वही करेंगे दो और ये ब्रैकेट में आ जाएगा पाँच धन कड़ी में तीन बटे यहाँ पर भी वही फार्मूला लगेगा, यानी कि पाँच माइनस तीन बचेगा और ये हो जाएगा हमारा दो माइनस ये हो जाएगा चार और कड़ी में सात माइनस कड़ी में तीन बटे नीचे भी यहाँ पर सात माइनस तीन हो जाएगा तो ये बच जाएगा, सात में से तीन जाएगा तो चार होगा। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ऊपर भी दो है नीचे भी दो है, दो से दो कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर भी दो यहाँ पर भी दो, ये भी कैंसिल और ये चार इस चार से कैंसिल, नीचे का सारा कैंसिल, हर खत्म हो गया, अंश बचा है। चलिए अब यहाँ पर अगला स्टेप हो गया, हो जाएगा कड़ी में सात प्लस कड़ी में पाँच माइनस, अब यहाँ देखिए ये माइनस है तो इन दोनों में जब हम माइनस का गुणा करेंगे तो ये जो है माइनस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा माइनस कड़ी में पाँच और माइनस अंदर जाएगा तो ये प्लस भी माइनस हो जाएगा, माइनस कड़ी में तीन। अब यहाँ पर भी प्लस है, ये प्लस अंदर जाएगा तो ये माइनस हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा माइनस कड़ी में सात और प्लस कड़ी में तीन। अब देखिए यहाँ पर भी अब कुछ मान कटेगा, प्लस कड़ी में सात माइनस कड़ी में सात, इससे ये कैंसिल हो जाएगा, प्लस कड़ी में पाँच माइनस कड़ी में पाँच, ये इससे कट जाएगा, माइनस कड़ी में तीन प्लस कड़ी में तीन, ये इससे कट जाएगा। टोटल आप देख रहे हैं कि सारे के सारे मान जो है वो कट गए, तो ये आंसर हो जाएगा अब हमारा जीरो। ठीक है, तो इस प्रकार के सवाल को भी जो है हम लोग parimeyakaran से हल करेंगे और कैसे हल करेंगे एक एक स्टेप हमने आपको बता दिया। तो अब parimeyakaran से संबंधित जितने भी प्रश्न आएंगे I hope कि आप सॉल्व कर लेंगे। एक और पैटर्न बचता है parimeyakaran का, चलिए उसे भी देख लेते हैं।
तो देखिए अब पैटर्न डी की अगर बात करें तो अगर सवाल इस प्रकार से दिया है, यहाँ पर जो है कुछ मान दे देगा और उसी के आधार पर जो है हमें अगले स्टेटमेंट का मान निकालना होता है। जैसे देखिए यहाँ पर दिया हुआ है यदि x बराबर सात माइनस चार कड़ी में तीन हो तो x धन एक बटे x का मान कितना होगा, यानी कि इतना मान हमें पता है और इसी के बिहाफ पर इसका मान हमें पता करना है। तो सबसे पहले x का मान तो दिया है, तो अब हम यहाँ पर जो है एक बटे एक्स का मान सबसे पहले अगर निकालें तो एक बटे एक्स बराबर हो जाएगा कितना, एक बटे एक्स का मान नीचे कर देंगे तो सात माइनस चार कड़ी में तीन, यानी कि एक बटे एक्स बराबर एक बटे सात माइनस चार कड़ी में तीन। अब यहाँ पर इसका हम लोग parimeyakaran करेंगे। इसको हल करने का तरीका यही है। तो जब हम इसका parimeyakaran करेंगे तो ये हो जाएगा सात धन चार कड़ी में तीन, ऊपर हो जाएगा, इसका एक में गुणा होगा तो इतना ही आएगा, बटे हो जाएगा कितना, चार माइनस चार, सात माइनस चार कड़ी में तीन और दूसरे ब्रैकेट में हो जाएगा सात प्लस चार कड़ी में तीन। अब देखिए नीचे का मान क्या हो जाएगा, जब इसका A square minus B square पे जब हम इसको रखेंगे तो ये हो जाएगा सात का स्क्वायर माइनस चार कड़ी में तीन का स्क्वायर, तो इसका मान कितना आ जाएगा, ऊपर हो जाएगा सात धन चार कड़ी में तीन और बटे सात का स्क्वायर हो जाएगा उनचास और चार कड़ी में तीन का स्क्वायर हो जाएगा चार चौक के सोलह और कड़ी में तीन जो है जब इसका स्क्वायर करेंगे तो बाहर आएगा तो तीन आएगा, तो सोलह तिया अड़तालीस, तो ये हो जाएगा उनचास माइनस अड़तालीस, यानी कि इसका टोटल मान हो जाएगा सात धन चार कड़ी में तीन और उनचास माइनस अड़तालीस हो जाएगा एक। तो यहाँ पर देखिए एक बटे एक्स का मान हो गया, हो गया सात धन चार कड़ी में तीन और x का मान दिया हुआ है। अब हम लोग जो है दोनों को एक साथ लेकर के यहाँ पर लिखेंगे ए एक्स बटे एक बटे सॉरी एक्स धन एक बटे एक्स बराबर, अब x का मान यहाँ से हम लोग रख देंगे सात माइनस चार कड़ी में तीन और प्लस एक बटे एक्स का मान हमने कितना निकाला, सात प्लस चार कड़ी में तीन। अब देखिए चार चार कड़ी में तीन माइनस में है और यहाँ पर प्लस में है, ये इससे कट जाएगा, ये सात और ये सात, ये दोनों प्लस है तो ये जुड़ जाएगा और ये हो जाएगा सात सात चौदह और ये हो जाएगा हमारा आंसर। ठीक है, तो इस प्रकार के भी सवाल जो है हमारे एग्जाम में पूछता है। एक और पैटर्न बचता है कि ये रहा पैटर्न डी। अब हम लोग अगले पैटर्न की अगर बात करें जो कि लास्ट है हमारा, देखिए उसको भी अगर हम देखें तो वहां पर जो है कंपेयर करके हमें हल करना होता है। जैसे देखिए अगर हम अगले पैटर्न की बात करें यानी कि पैटर्न ई की अगर हम बात करें तो इस प्रकार से क्वेश्चन दिया रहेगा और कंपेयर करके हमें ए और बी का मान पता करना होता है। जैसे क्वेश्चन है यदि कड़ी में पाँच धन एक बटे कड़ी में पाँच माइनस एक बराबर ए धन बी कड़ी में पाँच हो तो ए व बी का मान बताना है कि कितना होगा। अब इसे हम लोग कैसे hal karenge, देखिए यहाँ पर इतना मान हमें दिया है और इसी को हल करके हमें ए और बी का मान निकालना है, तो इन दोनों ही पक्ष को हम जो है एक साथ लेकर के हल करेंगे। देखिए यहाँ पर जो है हम लोग इसमें parimeyakaran करेंगे तो ये हो जाएगा कड़ी में पाँच धन एक और इसका parimeyakaran करेंगे तो ये हो जाएगा कड़ी में पाँच और धन एक का ऊपर गुणा होगा और नीचे भी जो है कड़ी में पाँच माइनस एक और एक में हो जाएगा कड़ी में पाँच प्लस एक और बराबर में जो है हो जाएगा ए प्लस बी कड़ी में पाँच। अब यहाँ पर देखिए कड़ी में पाँच धन एक इसमें भी और दूसरे ब्रैकेट में वही, तो कड़ी में आ, कड़ी में पाँच धन एक का होल स्क्वायर हो जाएगा और कड़ी में पाँच धन होल स्क्वायर का सूत्र होता है, यानी कि ए धन बी का होल स्क्वायर का जो सूत्र होता है उस पर हम लोग विस्तार कर देंगे तो ये हो जाएगा ए स्क्वायर यानी कि कड़ी में पाँच का स्क्वायर धन बी स्क्वायर यानी कि एक का स्क्वायर धन टू ए बी यानी कि टू इंटू कड़ी में पाँच इंटू एक, तो ये हो जाएगा टू कड़ी में पाँच। बटे हो जाएगा कितना, ये हो जाएगा A square minus B square पे टूटेगा तो कड़ी में पाँच का स्क्वायर माइनस एक, तो पाँच माइनस एक हो जाएगा यहाँ पर चार और ये बराबर ए प्लस बी कड़ी में पाँच। अब देखिए यहाँ पर कड़ी में पाँच का स्क्वायर हो जाएगा पाँच और एक का स्क्वायर एक ही होगा तो पाँच एक छः हो जाएगा, यानी कि छः धन दो कड़ी में पाँच और छः धन दो कड़ी में पाँच से अगर हम दो कामन ले लें तो ये हो जाएगा दो और छः को जो है काटेंगे दो से तो ये हो जाएगा तीन और प्लस यहाँ से भी दो कामन बाहर जाएगा तो ये हो जाएगा कड़ी में पाँच बटे ये हो जाएगा चार बराबर ए धन बी कड़ी में पाँच। अब देखिए यहाँ पर दो से चार कटेगा, दो दूना चार, दो बार में। अब इसको हम लोग लिख सकते हैं तीन धन कड़ी में पाँच बटे दो, इतना मान इधर आया और बराबर ए धन बी कड़ी में पाँच इतना इधर है। अब देखिए इसको इससे हम लोग दोनों को जो है कंपेयर करेंगे एक दूसरे से और वहाँ से ए और बी का मान जो है हम लोग फाइंड करेंगे। चलिए यहाँ पर इसे जो है अगर हम हल करें तो दिया है, यहाँ पर हम फिर से लिखते हैं तीन धन कड़ी में पाँच बटे दो इधर का मान आया है और इधर जो है ए धन बी कड़ी में पाँच इतना आया है। अब देखिए इसको हम लोग लिख सकते हैं, अलग अलग करें तो तीन बटे दो धन कड़ी में पाँच बटे दो, इसको हम लोग लिख सकते हैं तीन बटे दो धन कड़ी में पाँच बटे दो और बराबर ए धन बी, क्योंकि हमें जो है इस फॉर्म में लाना है और जब तक इस फॉर्म में नहीं आएगा कंपेयर नहीं हो पाएगा, तो इस फॉर्म में लाने के लिए जो है ये सारा चीज़ हम कर रहे हैं यहाँ पर। तो तीन बटे दो धन कड़ी में पाँच बटे दो। अब यहाँ पर जो है इसको हम लोग एक स्टेप और बढ़ा सकते हैं, कड़ी में तीन बटे दो धन, अब इसमें जो है अगर हम एक से गुणा कर दें यानी कि एक अगर बाहर कर दें तो ये हो जाएगा एक बटे दो इंटू कड़ी में पाँच, यानी कि इसको हम लोग इतना लिख सकते हैं, एक में जो है इसका गुणा होगा तो कड़ी में पाँच बटे दो ही आएगा, बराबर ए धन बी कड़ी में पाँच। अब देखिए लेफ्ट साइड और राइट साइड दोनों को हम एक दूसरे से कंपेयर करें तो यहाँ पर जो है आप देख रहे हैं कि कड़ी में पाँच दिया हुआ है और यहाँ पर भी कड़ी में पाँच है, तो कड़ी में कड़ी के पाँच के पहले जो गुणांक होगा वही हमारा जो है बी का मान होगा और ए के स्थान पर जो गुणांक होगा वो हमारा ए का मान होगा। तो ए के स्थान पर आप देख रहे हैं कि तीन बटे दो है, तो यहाँ से ए का मान हो जाएगा तीन बटे दो और बी का मान क्या हो जाएगा, कड़ी में पाँच का गुणांक, यानी कि कड़ी में पाँच का गुणांक है यहाँ पर एक बटे दो। तो इस तरीके से हम लोग ए और बी का मान निकाल लेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से फ्रेंड्स हम लोगों ने parimeyakaran par aadharit जितने भी प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं हम लोगों ने सभी प्रकार के क्वेश्चन को हल कर लिया है। तो आज के इस video में बस इतना ही और उम्मीद है कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी और सारे क्वेश्चन भी आपको समझ में आए होंगे। तो आपको वीडियो कैसा लगा अपना फीडबैक हमें कमेंट में जरूर बताएं, क्योंकि आपका फीडबैक हमारे लिए बहुत बड़ा मोटिवेशन का काम करता है। क्योंकि फ्रेंड्स आपके फीडबैक से हमें ये पता लगता है कि आपको कहाँ पर दिक्कत है, आपको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, क्या प्रॉब्लम है, उस हिसाब से जो है आगे का जो भी प्रोसेस करना है अच्छा से अच्छा बेहतर करने की जो है कोशिश की जाती है। तो अपना फीडबैक जो है कमेंट में जरूर दें। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया है तो प्लीज़ फ्रेंड्स वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल पसंद आया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। सो चलिए मिलेंगे नए video में। Thank you.